नमस्कार साथियों, स्वागत है हमारे YouTube channel BDZONE में। तो आज फिर से हम रेलवे में पूछे जाने वाले एक अति महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आपके सामने हाजिर हुए हैं। तो चलिए इस मैथ को सटीक तरीके से, शॉर्ट तरीके से आपको बनाना सिखाते हैं। तो प्रश्न है, किसी धनराशि को साधारण ब्याज पर दिया गया है, यदि यह दो वर्ष में बाईस सौ चालीस रुपया तथा पाँच वर्ष में छब्बीस सौ रुपया हो जाता है तो धनराशि क्या है। तो इस तरह का मैथ को बनाने के लिए एक सिंपल सा ट्रिक है। सबसे पहले आप देख लीजिए कि सबसे बड़ा वर्ष कौन सा दिया है। तो यहाँ पे हम वर्ष लिख लेते हैं और यहाँ पे जो मिश्र धन है उसको लिख लेते हैं। तो वर्ष सबसे पहले बड़ा वर्ष दिया है पाँच और इसमें छोटा वर्ष दो है तो माइनस दो कर देंगे तो हमारा आ जाता है तीन वर्ष। तो पाँच वर्ष के साथ में कितने रुपये हो जाता है, छब्बीस सौ रुपये, छब्बीस सौ रुपये हो जाता है। और दो वर्ष, दो वर्ष में हमारा मिश्रधन कितना हो जाता है, बाईस सौ चालीस रुपया। तो दोनों में अंतर कितना हो जाता है, साठ, और इधर हो गया तीन, तीन सौ साठ रुपया। ठीक है, अब इसी से हम निकाल लेते हैं। तो जब तीन वर्ष का हमारा निकल जाता है तीन सौ साठ रुपया, तो एक वर्ष का कितना निकल जाएगा, तो तीन से काट देते हैं, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, एक सौ बीस रुपया हमारा एक साल का निकल जाता है। तब इसी को हम पुटअप कर लेते हैं किसी भी एक, जैसे ये पाँच वर्ष में पुटअप कर लीजिए या दो वर्ष में पुटअप कर लीजिए, हम आपको दोनों में दिखाते हैं। जैसे दो वर्ष में सबसे पहले लेते हैं तो ये एक वर्ष का इतना है तो दो वर्ष का कितना हो जाएगा, दो गुना एक सौ बीस, तो हो जाता है दो सौ चालीस। तो हमारा मिश्रधन कितना है, बाईस सौ चालीस, बाईस सौ चालीस माइनस ये ब्याज हो गया, ब्याज को हम घटा देते हैं तो हमारा मूलधन आ जाता है। तो हमारा मूलधन कितना हो गया, दो हज़ार रुपये। ये आंसर हो जाएगा। दूसरी हम इसमें ले लेते हैं पाँच वर्ष में, तो हमारा एक साल का कितना होता है, एक सौ बीस। तो पाँच गुना एक सौ बीस, बारह पंचे साठ, छः सौ रुपया। छः सौ रुपया हमारा क्या हो जाता है, ब्याज हो जाता है। तो हमारा मिश्रधन कितना है, मिश्रधन हमारा छब्बीस सौ रुपया है। तो ब्याज को घटा देने से मूलधन आ जाता है, तो ये आप लोग भी जानते हैं। तो अभी छः सौ रुपया हम इसको माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा दो हज़ार रुपया। तो इस तरह का जब भी मैथ आपके सामने पूछा जाए तो इसे सिंपल सा ट्रिक लगाइए और झटपट में इस मैथ को बना डालिए, क्योंकि यदि आप इसे लॉन्ग प्रोसेस में ले जाएंगे तो बहुत लंबी हो जाएगी। इसलिए इस विधि से आप आसानी से बना सकते हैं। उम्मीद है कि ये मैथ आपको अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, नहीं लगे तो डिसलाइक कीजिए। साथ में यदि इसी तरह का ट्रिकी मैथ और रीजनिंग सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।